दोस्तों, ganesh chaturthi आने वाली है। गणपति बप्पा घर पर पधार रहे हैं। बप्पा के स्वागत में तरह तरह की फ्लेवरफुल अलग अलग मोदक घर पर बननी चाहिए। आज इस वीडियो में तीन तरह की मोदक की रेसिपी मैं आप सबके लिए शेयर कर रही हूँ। सबसे पहला है बेसन की मोदक, जो कि बहुत टेस्टी है। दूसरा है peanut modak, यानी कि मूंगफली से बनी हुई मोदक। इसमें मैंने एक ट्विस्ट दिया है, जिसकी वजह से ये बहुत हेल्दी है, बहुत टेस्टी बनती है, खासकर बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तीसरा मोदक है ऑथेंटिक हमारा ukadichemodak, जो कि सदियों से घर पर बनती आ रही है। इसे स्टीम करके बनाई जाती है। इसे बनाने का तरीका भी मैंने इस वीडियो में बहुत आसान कर दिया है। तो आप तैयार हो जाइए तीन तरीके की मोदक की रेसिपी देखने के लिए। वीडियो को लाइक कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं सुनीता, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Sony's Kitchen.
सबसे पहले एक कढ़ाई में हम दो कप बेसन ले लेंगे। फ्लेम को लो पे रख के बेसन को हम कंटिन्यूसली चलाते हुए भून लेंगे। अभी हम बेसन में कुछ भी नहीं डालेंगे, घी वगैरह। और आप कोई भी बेसन ले सकते हैं, पिसा हुआ बेसन ले सकते हैं या पैकेट वाली ले सकते हैं, ये आपकी मर्जी। अभी आप देख सकते हैं जो बेसन है ये मतलब चिपकू चिपकू सा है, हल्के हल्के इसमें गुठलियाँ भी है। इस वक्त अगर आप घी डालेंगे तो फिर आपको गुठलियाँ तोड़ने में तकलीफ़ होगी, इसीलिए हमेशा क्या करें, बेसन को ड्राई ही भुने। थोड़ी देर जब आप इसे भून लेंगे ये खिला खिला सा हो जाएगा। उसके बाद आप जब घी डालेंगे ज़्यादा गुठलियाँ नहीं पड़ती है और ईजीली आप इसे भून सकेंगे। लड्डू भी बनाते हैं तो यही प्रोसेस को आपको फॉलो करना है। अभी बस कंटिन्यूसली चलाते हुए हम भूनेंगे। ध्यान रहे बेसन बहुत जल्दी जल जाती है, मीडियम या हाई फ्लेम पे भूनने की कोशिश ना करें, लो फ्लेम पे ही इसे भूनें। अभी आप देख सकते हैं हल्की सी इसकी कलर चेंज हुई है और ये खुला खुला हो गया है। तो इस वक्त हम इसमें घी डालेंगे। मैं यहाँ पर आधा कप घी ले रही हूँ, थोड़ी सी बचा कर डालेंगे। कोशिश करेंगे अगर इतने में हो जाए तो, नहीं हुआ थोड़ी सी और घी डाल देंगे, यानी कि जो बचा हुआ घी है वो डाल देंगे। तो अभी मुझे लग रहा है इतना घी से काम नहीं चलने वाला है, तो चलिए जो बची हुई घी है वो भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। अगर मैं इसका लड्डू बनाती तो मैं अभी और घी नहीं डालती, क्योंकि लड्डू को हम मतलब थोड़ा टाइटली बांध सकते हैं। लेकिन आप जब मोदक बनाते हैं थोड़ा सा आपको इसमें घी ज़्यादा डालनी होती है, क्योंकि मोदक हम मशीन में डाल करके जब शेप देंगे तो वो टूट ना जाए, इसीलिए। हो सकता है कि आपने जो बेसन लिया है उसमें इससे कम घी लगे या फिर थोड़ी सी और ज़्यादा डालनी पड़ जाए। बेसन की क्वालिटी के ऊपर भी कभी-कभी डिपेंड करता है, टेक्सचर के ऊपर ध्यान दें। अभी आप देख रहे हैं मैं इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ, बस ऐसे ही चलाते हुए हमें भूनना है जब तक इसमें से बहुत अच्छी सी एक खुशबू ना आ जाए और इसका कलर चेंज ना हो जाए।
आपको खुद ही पता लग जाएगा जब इसकी कलर एकदम चेंज हो जाएगी, एक डार्क गोल्डन कलर की हो जाएगी और बहुत अच्छी खुशबू आएगी, जो कि अभी इस स्टेज तक आ गई है खुशबू और अच्छी सी कलर भी आ गई है। अब इसे दानेदार बनाने के लिए हम इसमें पानी डालेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखें। मुठ, एक मुट्ठी में पानी ऐसे लेकर डालें जैसे अभी आपने देखा और इसे चलाएं। ऐसे करने से इसमें दानेदार सी टेक्सचर आती है। क्यों? क्योंकि पानी डालने से बेसन फूल जाती है। फूलने की वजह से टेक्सचर बहुत ही अच्छा दानेदार सी आती है, जो कि जब आप बेसन की लड्डू खाते हो ना तो आपके मुंह में जो ऊपर की साइड चिपकता है ना, वो वाली टेंशन नहीं आती है, चाहे वो मोदक में हो चाहे वो लड्डू में हो। तो अभी एक और बार ये प्रोसेस को मैं तीन बार करूँगी। फ्लेम को लो पे रखना है और एक मुट्ठी पानी डालना है और इसे चलाते रहना है। जब वो पानी सूख जाए फिर से एक बार यही प्रोसेस करना है। ऐसे हम तीन बार करेंगे। अभी दो बार हो चुका है, काफ़ी दानेदार हो चुकी है। एक और बार, बस अभी और पानी हम नहीं डालेंगे। और आप चाहे तो यहाँ पर फ्लेम को ऑफ करके ये बेसन को एक थाली में ट्रांसफ़र कर सकते हैं ठंडा होने के लिए। बट इस वक्त मैं इसमें थोड़ी सी काजू का पाउडर डालूंगी। आप चाहे तो काजू, बादाम, पिस्ता तीनों को मिक्स करके पीस सकते हैं। मैंने सिर्फ पंद्रह से बीस काजू को ग्राइंड करके चूरा बना कर लिया है। ये पाउडर आप अभी डाल सकते हैं या फिर बाद में भी डाल सकते हैं, या फिर काजू, बादाम, पिस्ता आप बारीक काट करके भी डाल सकते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फ्लेम को ऑफ करके ये जो बेसन है इसे एक थाली में ट्रांसफ़र करेंगे। हमें इसे ठंडा करना है। तो अभी ये बेसन जो है ना, हम इसे पूरा ठंडा नहीं करेंगे, हल्का सा टच कर सके इतनी गर्म ये होनी चाहिए तब तक ठंडा करेंगे। बस आप चार पाँच मिनट ऐसे ही छोड़ दे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ तीन चौथाई कप बूरा यानी कि तगर। ये होममेड बूरा है, बहुत ही आसानी से बन जाती है, मार्केट में भी मिलती है। अगर आप बूरा नहीं लेना चाहें तो इसके जगह पिसी हुई चीनी भी ले सकते हैं। मेरे लिए तीन चौथाई कप काफ़ी है। आप अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते तो एक कप तक डाल सकते, लेकिन तीन चौथाई कप मेरे हिसाब से परफेक्ट होगा। अब अच्छे से मिलाएंगे और थोड़ी सी इलायची पाउडर डाल देंगे फ्लेवर के लिए। इस वक्त अगर ये मिश्रण आपको ड्राई लग रही है, ये जो मिश्रण है ना, इससे लड्डू इजीली बन जाएगी इस वाली टेक्सचर में। लेकिन मोदक बनाने के लिए थोड़ा सा हमें इसको गीला करना होता है। तो आप दो चम्मच घी मेल्ट करके इसमें मिक्स कर लेंगे तो हल्की सी ये सॉफ्ट हो जाएगी, जिससे मोदक इजीली बन जाएगी। अब मैंने यहाँ पर एक मोदक बनाने वाली मशीन ली है, घी लगाकर मैं इसे ग्रीस कर रही हूँ और इसके ऊपर हम थोड़ी सी पिस्ता कतरन डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर नहीं डालना हो तो ऐसे भी आप बना सकते हैं। और इस तरीके से पिस्ता की कतरन डालने के बाद हम इसके अंदर ये जो मोदक वाली स्टफिंग है, हमारा बेसन, ये अच्छे से लगाएंगे।
अब चाहे तो आप बाद में भी ये पिस्ता लगा सकते हैं, इजीली चिपक जाती है। पहले मोदक बना ले, बाद में चिपका दें। तो देखिए इस तरह से बंद रही है, यानी कि इसमें से हमारा मोदक बन जाएगी। तो लॉक करेंगे मोदक वाली मशीन को, टाइटली हम इसे पैक करेंगे ताकि शेप अच्छा आए और मोदक अच्छा बने, टूटे ना। अब चलिए इसे खोलते हैं। वाह, बहुत अच्छा, हल्की सी क्रैक आई है लेकिन हाथ से वो ठीक हो जाएगी। वाह, मस्त बना है, बढ़िया। तो चलिए इसी तरीके से बाकी के मोदक हम बना लेते हैं। अगर आप घी नहीं लगाना चाहें तो इसमें थोड़ी सी पाउडर शुगर या फिर आ, हमारा जो बूरा होता है वो अगर डालेंगे तो भी इजीली मोदक बाहर आ जाती है। घी से भी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट इससे आता है। आप थोड़ी सी तगार इसमें डाल देंगे और जो एक्स्ट्रा होगा उसे निकाल करके फिर आपका जो बेसन होगा भुना हुआ वो अंदर भर के फिर जैसे मोदक बनानी है बिल्कुल वैसे बना लीजिए। और बहुत ही ईजीली ये मशीन में से बाहर आता है जब आप तगार या बूरा लेते हैं या फिर कैस्टर शुगर भी ले सकते हैं। तो ये हमारा सेकंड मोदक भी बन करके तैयार है। बहुत ही हल्के हाथ से खोलना है, ध्यान रहे ताकि ये टूटे ना। वाह, अभी मैं ऊपर से इसमें ना पिस्ता कतरन लगा दूंगी जिससे कि दिखने में और अच्छा लगेगा। तो इस तरीके से बाकी सारे मोदक हम बनाकर तैयार कर लेंगे। आप इसे छोटा भी बना सकते हैं, मैंने ये बड़ी वाली मशीन ली है, छोटी वाली मशीन भी आप ले सकते हैं। या फिर आपके पास मशीन नहीं है तो आप बस मोदक का शेप दे दीजिए और एक टूथपिक लेकर लाइंस क्रिएट कर लीजिए।
और लीजिए तैयार है हमारा बहुत इजी बहुत ही टेस्टी बेसन की मोदक। आप इस ganesh chaturthi में बेसन की मोदक एक दिन ज़रूर ट्राई करें, बच्चों से लेकर बड़े सभी की फेवरेट बन जाएगी ये। आपको अभी मैं इसकी टेक्सचर भी दिखाती हूँ, बहुत दानेदार है। जब आप पूरी वीडियो को देखकर एकदम स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे आपकी मोदक परफेक्ट बनेगी। तो चलिए अब हम बनाते हैं हमारा दूसरा मोदक जो कि है peanut modak. सबसे पहले फ्लेम को ऑन करके मीडियम पे रखिए। कढ़ाई में एक कप पीनट्स यानी कि मूंगफली ले ले। अब इस मूंगफली को बीच-बीच में चलाते हुए अच्छे से हमें भूनना है। जब मूंगफली अच्छी तरीके से भून जाए, इसे बिल्कुल पूरा ठंडा कर ले। जब ये ठंडा हो जाएगा इसकी छिलके आराम से उतर जाएगी। अब सेम कढ़ाई में आधा कप नारियल का बुरादा मैं ले रही हूँ। ये कोकोनट पाउडर डेसिकेटेड कोकोनट के नाम पे आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। मीडियम फ्लेम पे हमें इसे भी भूनना है। अगर ये ना मिले तो आप सूखा खोबरा यानी कि जो गोला होता है उसका ब्राउन पार्ट छिलकर निकाल लीजिए, वाइट पार्ट को घिस कर आप यूज़ कर सकते हैं।
अब मैंने एक मिक्सर जार लिया है, इसमें हम डालेंगे एक कप गुड़। गुड़ का मैंने चूरा बना कर लिया है, आप गुड़ को कद्दूकस करके ले ले या फिर गुड़ का पाउडर भी मार्केट में इजीली अवेलेबल है, आप वो भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल रही हूँ आधा कप गेहूँ का सत्तू। गेहूँ का सत्तू तो मैंने घर पर बनाई है, अगर आप बनाना चाहते हैं तो मैं बता दूँ इसे कैसे बनाते हैं। पहले गेहूँ को आपको भिगोनी है, जब अच्छे से गेहूँ भीग जाए एक कपड़े में बांधकर रात भर इसे रख दीजिए। गेहूं में अंकुर आ जाएंगे, फिर उसे हमें भूननी है अच्छी तरीके से मीडियम फ्लेम पे। जब गेहूं अच्छे से भून जाए, एकदम क्रंची हो जाए, इसका पाउडर बना ले। ये सत्तू को आप हलवा बनाकर बच्चों को देंगे तो बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल है। आप गेहूं का सत्तू नहीं बनाना चाहते हैं तो इसके जगह चने की सत्तू मार्केट में इजीली मिल जाती है, आप वो भी ले सकते हैं, या फिर आप प्रोटीन पाउडर भी ले सकते हैं, या फिर पोहा भूनकर पाउडर बनाकर यूज़ कर सकते हैं, या फिर जो हम नारियल का बुरादा आधा कप लेते हैं इसके जगह आप एक कप ले सकते हैं। इतने सारे ऑल्टरनेटिव्स है आपके पास, तो आप इसमें से कोई भी ले ले जो आपको सुविधा हो। अब देखिए नारियल का बुरादा जो हमने भून कर लिया था ये भी हम इसी मिक्सर जार में ले लेंगे, यानी कि हमने इसमें लिया है गुड़ और गेहूं का सत्तू और नारियल का बुरादा। इसे हम अच्छे से ग्राइंड कर लेंगे और इस तरीके से हमारे पास एक मिक्सचर रेडी हो जाएगा। इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसे साइड में रखते हैं। चलिए, हमारा जो मूंगफली था उसका तो मैंने छिलका हटा लिया है, बस मसल लेनी है, छिलका इजीली हट जाती है। तो अब मैंने इसे मिक्सर जार में लिया है, इसे भी ग्राइंड कर लेंगे। हमारा मूंगफली का पाउडर रेडी है। मूंगफली को आप ग्राइंड करते समय पल्स मोड पे ग्राइंड करें, यानी कि बंद चालू करते हुए, और अच्छे से मिला ले, क्योंकि मूंगफली में काफ़ी मात्रा में तेल होती है और हमने इसमें गुड़ डाला है तो ये इजीली बंध जाती है, इसमें घी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर इसकी टेस्ट को थोड़ा और बढ़ाना चाहते हैं तो एक बड़ा चम्मच इसमें आप दूध पर जमी हुई मलाई डाल सकते हैं, ये ऑप्शनल है। अच्छे से मिक्स करने के बाद देखिए बहुत आसानी से ये बंध रही है। अब हम शेप देकर मोदक बना लेंगे। अब आपके पास मोदक वाली मशीन है तो बहुत अच्छा, अगर ना हो तो आप मोदक को कैसे शेप देंगे वो भी बता देती हूँ। सबसे पहले इस मिश्रण में से हम एक छोटा सा पोर्शन लेंगे, फिर इसे एक बॉल शेप में रेडी करेंगे, फिर ऊपर से घुमाते हुए रोटेट करते हुए हमें इसे कोन शेप में लानी है। जब इस तरीके के मोदक की एक शेप हमारे पास रेडी हो जाए, इसे हम डेकोरेट करेंगे, लाइंस क्रिएट कर लेंगे बेसिकली। तो एक टूथपिक के मदद से या फिर फोक, यानी कि जिसमें हम नूडल्स खाते हैं, फोक का यूज़ करें, ऐसे लाइंस बना ले। बस आपके पास बहुत सुंदर मोदक रेडी हो जाएगा बिना मशीन का।
या फिर मोदक बनाने वाली मशीन भी मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है। ये जो मशीन है ये भी मैंने ये लोकल मार्केट में से लिया है। ganesh chaturthi आने वाली है तो इजीली आपको ये मिल जाएगी। इसमें तीन मोदक एक साथ में निकल आती है। सबसे पहले जो हमारा रेडी किया हुआ मिश्रण है इसमें हम आधा भरेंगे एक मोदक के लिए। फिर बीच में कुछ भी आप स्टफिंग दे सकते हैं। मैंने यहाँ पर एक किशमिश डाला है, आप इसमें काजू बादाम पिस्ता का चूरा डाल सकते हैं, बीच में चेरी रख सकते हैं या फिर टूटी फ्रूटी डाल सकते हैं। बीच में कुछ भी स्टफिंग देते हैं तो ये ज़्यादा अच्छा लगता है, कुछ भी अलग से बाइट आती है तो सभी को पसंद आती है, खासकर बच्चों को। तो यहाँ पर इसी तरीके से सारे मोदक को हम इसके अंदर भरेंगे, यानी कि रेडी करेंगे। अब इसमें बनाना बहुत आसान है, तीन मोदक एक साथ में निकल आती है तो मोदक आपका जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। और जो छोटी साइज़ की मोदक आपको हलवाई के दुकान में मिलती है, बिल्कुल वैसे मोदक इसमें रेडी होता है। तीनों को मैं भर लेती हूँ, फिर मैं आपको निकाल कर दिखाऊंगी। और इसमें हमने ना ही घी डाला है ना ही कुछ, फिर भी ये बहुत शाइनी शाइनी बनती है क्योंकि पीनट्स में ऑलरेडी ऑयल होता है। अब देखिए इस तरीके से हमें सारे मोदक बनाकर तैयार करनी है। वैसे अगर आपने नोटिस किया हो, हमारा हाथ का बनाया हुआ मोदक मशीन का बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है, तो आप हाथ से भी बहुत आसानी से मोदक बना सकते हैं बिना मशीन का। सारे मोदक रेडी हो चुके हैं। मैंने इसे पिस्ता और चांदी के वर्क से डेकोरेट किया है। आप अपने मन चाहे तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया मोदक बने हैं दोस्तों। चलिए अब हम बनाते हैं हमारा तीसरा मोदक जो कि है ukadiche modak. Ukadiche modak बनाने के लिए सबसे पहले चावल की आटे का एक डो बनानी होती है, जिसके लिए कढ़ाई में मैं ले रही हूँ डेढ़ कप पानी। फ्लेम को ऑन कर दिया है। आधी छोटी चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे, एक बड़ा चम्मच घी डालेंगे और पानी में एक उबाल आने देंगे। अब साइड में आप डेढ़ कप चावल का आटा रेडी रखिए। डेढ़ कप पानी में डेढ़ कप हम चावल का आटा डालेंगे। पानी और चावल की आटा दोनों की क्वांटिटी इक्वल होगी। जैसे ही पानी में उबाल आए फ्लेम को ऑफ कर दे और इसमें चावल का आटा डालकर आपको मिक्स करना है। लम्प्स वगैरह की कोई टेंशन नहीं, जस्ट आपको मिक्स करनी है। और ये अभी गर्म है, इसमें से स्टीम निकल रही है। तुरंत हम इसे ढक कर छोड़ देंगे। इससे जो आटा है वो पक जाएगी और हमारा डो सॉफ्ट हो जाएगा। थोड़ी देर पाँच मिनट के बाद मैं आपको दिखाती हूँ, तब तक हम स्टफिंग बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए एक पैन में ले ले डेढ़ बड़ा चम्मच खसखस। फ्लेम को ऑन करके अभी हमें मीडियम पे रखनी है। मीडियम फ्लेम पे खसखस को हमें भूनना है।
जैसे ही खसखस चट चट करने लगे ना, तब समझ जाना कि खसखस भून चुका है। खसखस को भूनने में समय नहीं लगती है। मीडियम फ्लेम पे आप वहीं पे खड़े रह के भूनिए और तुरंत ये भून जाएगी। हाई फ्लेम पे कभी ना भुने। खसखस भून चुका है, इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब सेम पैन में तीन चौथाई कप मैंने गुड़ लिया है। गुड़ को लो फ्लेम पे मेल्ट होने दे, जल्दबाजी ना करें और इसमें पानी भी ना डालें। हाई फ्लेम पे गुड़ को कभी मेल्ट ना करें, ऐसे करने से गुड़ जल जाएगी, कलर ब्राउन हो जाएगा और इसमें स्मोकीनेस आ जाएगी जो कि मोदक की टेस्ट को ख़राब करेगी। लो फ्लेम पे चलाते हुए गुड़ को मेल्ट हो जाने दे। जैसे गुड़ मेल्ट हो जाए इसमें हम नारियल को घिस कर डाल देंगे। पहले आप नारियल को फोड़ करके घिस कर रख लीजिए, फिर आप इसमें ऐड करें। वैसे इसमें फ्रेश नारियल ही डालते हैं, अगर आपके पास अवेलेबल ना हो तो आप डेसिकेटेड कोकोनट भी डाल सकते हैं। फ्रेश नारियल का जो ब्राउन पार्ट होता है मैंने उसे छील लिया था और फिर नारियल को घिस कर लिया है, इससे कलर अच्छी आती है। वैसे आप चाहे तो ब्राउन पार्ट को रख भी सकते हैं। एक कप मेरे पास घिसा हुआ नारियल था और भुना हुआ खसखस मैंने डाल दिया। आधा कप चूरा मैंने लिया है काजू बादाम का, आप काजू बादाम को बारीक काट के डाल सकते हैं, इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं। एक छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डालेंगे फ्लेवर के लिए और अच्छे से मिला लेंगे। अब कंटिन्यूसली चलाते हुए स्टफिंग को दो तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हमें पकानी है, जिससे क्या होगा ना, जो नारियल है, फ्रेश नारियल है, ये पानी छोड़ेगी, वो सूख जाएगी और गुड़ का हल्का पाक बनेगा तो हमारी जो स्टफिंग की कंसिस्टेंसी है वो बढ़िया रहेगी। बहुत देर तक आप पकाएंगे तो क्या होगा, गुड़ बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगा तो स्टफिंग भी बाद में बहुत ज़्यादा टाइट होगी, सख्त हो जाएगी। तो इसीलिए तीन मिनट इसके लिए काफ़ी है। मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए पकाएं। फिर हमारी स्टफिंग रेडी है। इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए हम साइड में रख देंगे। अब हम चेक करते हैं डो, जो कि आप देख सकते हैं चावल का आटा जो है काफ़ी सॉफ्ट हो चुका है। अगर आप हाथ से छू पा रहे हो तो अच्छे से मसलते हुए इसे चिकना कर लेनी है हमें। अगर आप कंसिस्टेंसी देख रहे हो तो आपने नोटिस किया होगा हमने जितना पानी लिया था उतना ही आटा लिया था, तो हमारी जो डो की कंसिस्टेंसी है वो बहुत परफेक्ट बना है। मैंने अच्छे से इसे चिकना कर लिया है मसलते हुए। अब स्टफिंग भी ठंडा हो चुका है तो इसमें से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर तैयार कर लेंगे, ताकि हम जब मोदक बनाएं तो हमें आसानी हो स्टफिंग को स्टफ करने में। इससे क्या होगा ना, सभी मोदक में एक जैसी स्टफिंग हम भर पाएंगे। तो इस तरीके से छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर आप पहले ही रख दें, जब आप मोदक को शेप देंगे आपके लिए आसानी होगी। ऐसे मैंने सारे बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं और अब हम फाइनली मोदक को शेप देंगे। तो सबसे पहले मैं हाथ से आपको शेप देकर बताऊंगी। हर एक मोदक में मैं आपको सबसे पहले हाथ से ही बनाकर दिखाती हूँ बिना किसी मशीन का।
और ट्रेडिशनली जो हमारे ऑथेंटिक तरीका है वो यही है। पहले इस तरीके से देखिए एक कटोरी का शेप बनाते हैं। बिल्कुल आपको पतला करनी है। आपने अगर डो परफेक्ट बनाई हो इसमें क्रैक्स नहीं आएगी। पतला सा आपको कटोरी रेडी करनी है, बीच में आपको स्टफिंग रखनी है और इस तरीके से साइड से आपको फोल्ड करना है। इस तरीके से देखिए अभी ऊपर की तरफ सभी फोल्ड को एक साथ में पकड़ते हुए रोटेट करते हुए हमें इसे सील कर देना है। बस आपकी मोदक तैयार है। जो हमारे ऑथेंटिक तरीका है ये है। इस तरीके से सदियों से घर पर ukadichemodak बनाते हैं, लेकिन अगर आप इसे आसानी से बनाना चाहते हैं तो ऐसे मशीन लीजिए। मशीन को हल्का सा घी लगाकर ग्रीस कर लीजिए और इसमें सबसे पहले हम ये जो आटा है एक लेयर इसके अंदर डालेंगे। देखिए कैसे डालनी है वो भी बताती हूँ। बीच में आपको गैप रखनी होगी, नहीं तो आप स्टफिंग कैसे भरेंगे। बस एक लेयर इसमें हमें ये डो की डाल देनी है। अगर आप बहुत ज़्यादा आटा भर लेंगे तो इसमें स्टफिंग बहुत कम आएगी, तो टेस्ट आपका मोदक का अच्छा नहीं आएगा। इसलिए एक पतला सा लेयर हमें बस ये आटे का देना है और बीच में ये हमने जो, अ, स्टफिंग के लड्डू बनाई थी वो डाल देंगे और थोड़ी सी आटा लेकर ऊपर से इसे सील कर लेंगे। और ये देखिए मोदक का शेप अच्छा सा बन चुका है। साइडों को क्लीन कर ले और फिर इसे मैं खोल कर दिखाती हूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। हाथ से भी बनाना आसान है, मशीन से भी। जैसे आपको ठीक लगे वैसे आप मोदक को शेप दे सकते हैं। ये मोदक अभी रेडी नहीं है, इसे हमें स्टीम करना है। तो सबसे पहले सारे मोदक बना लेंगे, फिर स्टीम करेंगे। मैं एक और बार बता रही हूँ दोस्तों, मशीन में जब आप आटा भरेंगे ज़्यादा आटा ना ले, ऐसे करने से पूरी मोदक में आटे का ही टेस्ट आएगा। एक पतला सा लेयर आटे का ले, बीच में स्टफिंग अच्छी तरीके से भरे, फिर इस तरीके से सील करके मोदक रेडी कर ले। अब सारे मोदक जब रेडी हो जाए, साइड में आप स्टीमर रेडी रखें इसे स्टीम करने के लिए। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है, कोई कढ़ाई ले लीजिए, कढ़ाई में पानी गर्म कीजिए, ऊपर एक जाली वाली बर्तन रखिए और उसके ऊपर इस तरीके से मोदक रख दीजिए और कढ़ाई को ढक करके हाई फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए मोदक को हमें स्टीम करना है। मोदक स्टीम हुआ कि नहीं ये कैसे पता चलेगा? एक तरीका है, ये मोदक अभी आप देख रहे हैं बिल्कुल सफ़ेद है। जैसे ये स्टीम हो जाता है, हल्की सी ऊपर की लेयर इसकी ट्रांसपेरेंसी नज़र आती है, तब समझ जाना कि मोदक स्टीम हो चुका है। चलिए इसे निकालते हैं। अब क्योंकि ये गर्म है, एक स्पैचुला की मदद से, एक पैलेट नाइफ की मदद से मैं इस प्लेट में से निकाल रही हूँ। मोदक को आप एज इट इज़ रख सकते हैं, लेकिन
अगर इसको और थोड़ा सा अट्रैक्टिव दिखाना चाहते हैं तो मैं इसे थोड़ी सी और डेकोरेट करूँगी, जिससे इसमें एक केसर वाली फ्लेवर भी आएगी और दिखने में भी सुंदर लगेगा। तो मैंने यहाँ पर थोड़े से केसर दूध में भिगो कर रखा था, गर्म दूध में। अब इसके ऊपर केसर वाली दूध डालेंगे, जिससे कि दिखने में भी अच्छी लगेगी और इसमें केसर वाली फ्लेवर भी आ जाएगी। तो दोस्तों, तीन मोदक की रेसिपी मैंने आपके साथ शेयर की। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, दिल खोल कर इस वीडियो को शेयर कीजिए। त्योहार का मौका है, प्यार बांटनी चाहिए। और अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन क्लिक करें। मैं मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.